अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल Tark E Wafa के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे सब्तैन जो कि मरियम को बाहर ले जाने की प्लानिंग तो कर ही रहा था, पासपोर्ट आए तो इस अनीला के पास ही आते हैं। वो तो ये डॉक्यूमेंट्स और पासपोर्ट दोनों के देखकर ही हैरान हो गई। सब्तैन आए तो उसी वक्त नीचे फेंक देती है ताकि इस भाई को किसी भी तरीके से शक ही ना हो कि इन डॉक्यूमेंट्स को देखकर मेरा मुंह बन गया। अब इस अनीला ने तो सोच लिया कि इसने करना क्या है, और ऊपर से अनीला ने सब्तैन को इमोशनली ब्लैकमेल जरूर कर दिया। ब्लैकमेल ऐसा किया कि उसे खुद ही पता नहीं चलता। हमेशा की तरह वो अपनी आप ही की बातों में आ ही गया। और अब ये अनीला मुंह सीधा करके जाती है मरियम के पास, उसी को डॉक्यूमेंट्स थमाती है और साथ ही साथ कुछ बातें भी। कमरे में गई तो इस सजीला को भी बताती है, इस खबर से आगाह करती है। आज से पहले उसने जिंदगी में मुझसे कुछ नहीं छुपाया। ये सुनकर सजीला भी हैरान रह जाती है कि सब्तैन कितना बदल रहा है। तो उधर अनम जो कि गई तो अपने काम से थी, तो बस फिर अचानक से वो अपने घर का चक्कर भी लगा देती है। वहां गई तो उसकी नंद नौशीन जो कि बड़े मजे से पॉपकॉर्न खा रही थी और साथ ही साथ tv भी देख रही थी। उसी वक्त अनीला उसके पास गई, बाजू से उठाती है। अयाज को बिना पड़ी तो फौरन से भागते हुए यहाँ पर आता है कि आज तो इस नौशीन की शामत आई, रोका था, मना किया था इसे। तुम जैसी लड़कियों को मैं अच्छे तरीके से जानती हूँ, पहले तुम मेरे भाई पर डोरे डाल रही थी, जब वहां दाल नहीं गली तो सोशल मीडिया पे अमीर लड़कों को फंसा रही हो। क्योंकि ये अनम नौशीन की यही वीडियो तो देखकर आई थी कि मेरे मेकअप यूज कर रही है और मेरे घर में बैठी राज कर रही है। तो उधर समीर जिसने हया को प्रपोज किया था, अपनी मोहब्बत का इजहार भी किया था, आज समीर खुद ही कॉल करके हया को बता देता है कि उसकी वालदा ने मंगनी करा दी है उसकी। ये सुनकर हया तो दंग रह गई, काफी अफसुर्दा तो होती है क्योंकि वो भी समीर को चाहने लगी थी। तो इधर सब्तैन का सुख चैन जो कि इसकी बहनों ने खास तौर पर अनीला ने छीन लिया है। शाम को सब्तैन घर वापस आया, बात होती है उसे, मगर ये अनीला तो डायरेक्ट उससे गिला ही कर देती है। मुझे सिब्ते ऐसा क्यों लगता है कि तुम हम सब से दूर होते जा रहे हो। ये सुनकर सब्तैन अपनी बहन को समझाएगा, तसल्ली देगा और अपने होने का भी यकीन दिलाएगा। मगर ये तो अनीला ने सोच रखा है कि ऐन वक्त पर मैं ड्रामा रचाऊंगी क्या, इस सिब्ते और मरियम का जाना तो मैं कैंसिल ही करवाऊंगी। फिर यूं ही कुछ वक्त बीतने के बाद वहां पर हया जो कि कॉलेज से वापस आती है तो ये आसिफ जो उस पर कड़ी नज़र तो रखे हुए हैं, घर का दरवाज़ा खोलते ही फौरन से उसे सुना दिया। वैसे मामू की बेटियां हैं बड़ी चालाक, एक ने ऑफिस में लड़का पटा लिया और एक ने। ये सुनते ही हया बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करती, उसकी बात भी मुकम्मल नहीं होती और सौ सौ बातें सुनाती हैं। मगर इस आसिफ ने तो इसे ब्लैकमेल कर दिया कि ये सब कुछ देखो तो सही, मैं घर वालों के सामने लाता कैसी हूँ तुम्हारी हकीकत, तुम बहनें बड़ी शरीफ बनती हो। पहले समीर की परेशानी हया को कम थी कि ये एक नई मुसीबत आन पड़ी। हया को समझ नहीं आता कि इस आसिफ भाई को मालूम कैसे हो गया, वो तो इसी सोच और इसी परेशानी में ही रहती है।